Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। लेकर आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and hacks जो आपको बहुत पसंद आएंगे और साथ ही में आपका बहुत काम भी आएंगे। तो चलिए इसी के साथ आज का वीडियो भी शुरू कर लेते हैं।
यहाँ पर मेरा पहला टिप है चकला बेलन को लेकर के। जब भी हम रोटी, पूरी या पराठा जब बेलते हैं ना, तो कुछ इस तरह से चकला जो है वो मूव होते रहता है आगे की तरफ, जिस कारण हम ठीक ठाक रोटी पराठा बेल नहीं पाते हैं। खास तौर में बिगिनर के लिए तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा उपाय लेकर आ चुकी हूँ। लेना है आपको बच्चों का इरेजर जो पुराना हो चुका है, जिसको वो यूज़ नहीं करते हैं, वो पुराना इरेजर देखना आप कितना बढ़िया सा काम आएगा। तो इस तरह से बीच में कट लगा के इसका पतला सा टुकड़ा निकाल लेना है, देखिए कुछ इस तरह से। और अब हमें चकले को उल्टा करके इरेजर लगाना है। तो देखिए मेरा जो चकला है ना, यहाँ पर तीन खूंटी बना है इस तरह का। अगर आपके चकले में इस तरह का तीन खूंटी नहीं बना है तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, तीन जो मेन मेन पॉइंट होती है ना, वहाँ पर ही आप कोशिश कीजिएगा इरेजर को चिपकाने का। तो चिपकाने के लिए आप कोई सा भी गम का यूज़ ले सकते हैं। तो इस तरह से जब आप चिपकाएंगे ना तो ये बहुत ही ईजिली चिपक जाएगा। लेकिन हाँ, कुछ देर के लिए इसको छोड़ना होगा सूखने के लिए। तो रबर ना हर चीज़ को एक जगह में फिक्स रखने के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होती है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे इरेजर का यूज़ लिया है। अब इसको मैं छोड़ दूँगी। तो देखिए अब सूख चुका है और अच्छी तरीके से यह फिक्स हो चुका है। अब इस तरह से ना आपको बहुत ही बढ़िया सा परमानेंट तरीके का सॉल्यूशन मिल जाती है। अब इसमें आप रोटी पराठा जो भी बेलेंगे, चकला आगे की तरफ बिल्कुल भी मूव नहीं होगी। I hope ये ट्रिक आपका बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो मैंने यहाँ पे लिया है एक लहसुन। जैसे कि हम सभी को पता है कि लहसुन एक नेचुरल एंटीबायोटिक होता है और इसका इस्तेमाल हमें ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं इसी लहसुन का इस्तेमाल करके एक बहुत ही बढ़िया सा सॉल्यूशन बनाऊंगी। तो इसके लिए एक मोटा सा लहसुन का कली आप तोड़ लीजिएगा और उसको छील लीजिएगा। छीलने के बाद आपको क्या करना है, आपको लेना है फोक और फोक की मदद से इस तरह से लहसुन को फोक में फंसा दीजिए, ठीक है। फंसाने के बाद अब आपको क्या करना है, इस लहसुन को सेकना है। तो जिस वजह से इस तरह से फोक में फंसाते हुए अलटते पलटते हुए अच्छी तरीके से इसको सेक लेना है ताकि बहुत बढ़िया सा सॉल्यूशन बनके तैयार हो जाए। अब इस सॉल्यूशन को गरम-गरम यूज़ नहीं करना है, बस इसको टच कर पाए इतना इसका गर्माहट होना चाहिए। अब देखिए फ्रेंड्स, कई बार ऐसा होता है कि बच्चों का कान में दर्द होता है, चाहे वो जुकाम, सर्दी जुकाम के वजह से भी हो सकता है, या तो फिर कई बार ऐसा होता है कि नहाते टाइम कान के अंदर पानी जा चुका है, तब भी इस तरह का प्रॉब्लम होता है। तब बच्चे लोग बहुत ही रोते हैं और दवाई वगैरह देने से अच्छा है अगर आप इस तरह से लहसुन को सेक करके अच्छे से कान में सिकाई कीजिएगा ना, तो आप देखिएगा बहुत ही बढ़िया सा रिजल्ट मिलेगा। तो उनको कान दर्द से ना काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। लेकिन पेन अगर बहुत ज़्यादा है तब तो आप डॉक्टर के पास ले जा सकते हैं, लेकिन साथ ही में इस तरह का सिकाई भी आप करते रहिएगा, तो इससे कि जल्दी ठीक हो जाएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो देखिए दोस्तों, toilet तो सभी के घरों में होता है, चाहे वो इंडियन हो या वेस्टर्न, और toilet को साफ सुथरा रखना भी चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि toilet बहुत अच्छी तरीके से नीट एंड क्लीन है, फिर भी toilet में से अजीब से स्मेल आती रहती है, खास तौर में जब घर में गेस्ट आते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा महसूस होता है। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा उपाय लेकर आ चुकी हूँ। तो यहाँ पर आपको लेना है दो तीन नेप्थलीन टैबलेट और इसका पाउडर बना लेना है। तो कुछ इस तरह से इसका पाउडर बनके तैयार हो चुका है। अब हमें लेना है एक खाली पैकेट, कोई सा भी खाली पैकेट यहाँ पर आप ले सकते हैं। तो मेरे पास इस तरह का चाय पत्ती का खाली पैकेट था तो इसको ही हमने ले लिए हैं। अब इस पाउडर को हमें इस पैकेट में डालना है और साथ ही में हम डालेंगे एक चम्मच बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा। तो दोस्तों बेकिंग सोडा और नेप्थलीन दोनों ही cleaning के लिए और बैड स्मेल को रिमूव करने के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होती है। अब इस पैकेट को हमें सील करना है, तो इसके लिए फॉइल पेपर इस तरह से रैप कर दीजिए और प्रेस को गर्म कर लीजिए और हल्के से इस तरह से चला लीजिए, जैसे कि हम कपड़े को प्रेस करते हैं इसी तरह से चलाने से आप देखिएगा ये जो पैकेट है ना बहुत ही अच्छी तरीके से सील पैक हो जाएगा। और पैकेट को सील करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो नेप्थलीन का जो पाउडर हमने डाले हैं ना वो बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा, लंबे टाइम तक नहीं चलेगा, ठीक है। अब देखिए इसको हैंगिंग के लिए, इसको हैंग करने के लिए एक छोटा सा डोरी इस तरह से आप बांध दीजिएगा ताकि इसको toilet में आप अच्छी तरीके से हैंग कर पाएँ। अब हमें और एक काम भी करना है, कैंची के मदद से इस पैकेट में छोटा छोटा छेद बना लेना है। एकदम से छोटा छोटा छेद बनाइएगा ताकि इसका जो स्मेल है वो बाहर निकल के आ पाए। ये पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। मैं आ चुकी हूँ toilet में। अब आपको क्या करना है, इस सॉल्यूशन को toilet की किसी भी जगह में आप इस तरह से हैंग कर दीजिए। इससे क्या होगा, ये जो स्मेल है, ये जो खुशबू है वो बाहर निकल के आते रहेगा और जिस कारण आप देखिएगा आपका जो toilet है वो हमेशा साफ सुथरा रहेगा, इसमें से बैड स्मेल बिल्कुल भी नहीं आएगा। है ना बढ़िया सा ट्रिक। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने लिया है अचार और इस अचार में फंगस लग चुका है, ठीक है ना। तो देखिए जब हम घर में अचार बनाते हैं तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाते हैं और घर का अचार में कोई भी प्रिजर्वेटिव नहीं रहता है, जिस कारण अगर इसको ठीक ठाक संभाल के ना रखा जाए तो इस तरह से इसमें फंगस लग जाता है। तो ऐसा क्या किया जाए ताकि अचार जो है हमारा ख़राब ना हो और सालों साल चले। तो यहाँ पर मैंने अचार लिया है, ये मार्केट का अचार है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ फिर भी। अभी जैसे कि बारिश के दिन आ रहा है तो बारिश के दिनों में इस तरीके का प्रॉब्लम जो है ना वो आम बात है, फंगस वगैरह लगना, इसमें फफूंद वगैरह लग जाते हैं। तो इसके लिए आप दो चार लौंग ले लीजिए और काली मिर्च ले लीजिए, ठीक है। और इस तरह से अचार में आप डाल करके अच्छी तरीके से मिला दीजिए। इससे क्या होगा, आप देखिएगा अचार में बिल्कुल भी फंगस नहीं लगेगा और अचार में से कोई सा भी बैड स्मेल नहीं आएगा। ये बहुत ही बढ़िया सा ट्रिक है। इस तरह से आप अपने अचार को बचा सकते हैं और सालों साल चला सकते हैं, जिससे कि पैसों की भी बचत होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ और इनमें से कौन सा टिप आपको सबसे ज़्यादा यूज़फुल लगा है वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना और साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.